Hello friends, welcome to easy education channel. और आज के इस वीडियो में हम Electronics Mechanics के जो टॉपिक है आपका fiber optics कम्युनिकेशन, इस पूरे के पूरे टॉपिक को कंप्लीट करने वाले हैं, जिसमें आपके इस टॉपिक की जितनी भी थ्योरी है, इंपॉर्टेंट थ्योरी फैक्ट के माध्यम से बताएंगे, इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस को भी बताएंगे, साथ ही साथ इसके न्यूमेरिकल क्वेश्चंस को भी बताएंगे, जैसे कि आपके एग्जाम्स में आ सकते हैं। और ये सारे क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहने वाले हैं। और अगर आप ये वीडियो पूरा देखते हैं, अच्छे से समझते हैं, तो इस टॉपिक से आपका कोई भी क्वेश्चन जो है बाहर होने वाला नहीं है। तो गाइज इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी तरीके के और वीडियोस पाने के लिए, क्योंकि फरवरी फरवरी मंथ में जो है आपकी आरआरबी जेई की हम टेक्निकल पार्ट की प्रिपरेशन इस चैनल पर करवाने वाले हैं। तो सीधा अभी टॉपिक पर चलते हैं और उस टॉपिक को देखते हैं। तो ये जैसा कि आप टॉपिक देख सकते हैं, टॉपिक का नाम ही है फाइबर ऑप्टिकल कम्युनिकेशन या fiber optics कम्युनिकेशन। जैसा कि आप नाम से समझ सकते हैं कि फाइबर यानी कि इसमें फाइबर्स केबल का यूज़ किया गया है, जो कि प्रकाश के फॉर्मेट में जो है लाइट के फॉर्मेट में सिग्नल्स को ट्रांसमिट करती है। अगर इसकी बात करें जो ऑप्टिकल फाइबर केबल है, इसका जो सिद्धांत है या इसका जो प्रिंसिपल होता है वो होता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के फॉर्मेट, यानी कि इस सिद्धांत पर ये काम करता है। क्वेश्चन में ये पूछा जा सकता है कि फाइबर ऑप्टिक केबल जो है वो किस सिद्धांत पर कार्य करती है, तो वो है पूर्ण आंतरिक परावर्तन, इंग्लिश में कहें तो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। अभी इसको बताएंगे कि ये होता क्या है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। अगर इसकी फाइबर ऑप्टिक केबल की बात करें तो इसमें तीन पार्ट होते हैं, मेन पार्ट होते हैं वो तीन होते हैं। पहला होता है इसका कोर। आप यहाँ पे एक चीज़ ध्यान लिख लीजिएगा कि जो कोर है उसका जो आकार होता है वो बेलनाकार होता है, यानी कि सिलेंडर टाइप में होता है। और इसका जो व्यास, उसका जो डायामीटर अगर हम बात करें, जो डायामीटर होता है वो होता है आप टेन माइक्रोमीटर से लेकर के हंड्रेड माइक्रोमीटर की रेंज में। ये दोनों चीज़ें काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, ऑब्जेक्टिव में पूछा जाएगा ये बिल्कुल कि जो ऑप्टिक फाइबर का जो कोर होता है उसका आकार क्या होता है या उसका जो व्यास होता है वो क्या होता है। अगर रेडियस के फॉर्मेट में पूछ ले तो वो हो जाएगा आपका पाँच माइक्रोमीटर से लेकर के पचास माइक्रोमीटर की रेंज में। अभी इसको डायग्राम के माध्यम से बताएंगे आपको, पहले आप इसके पार्ट को देख लीजिएगा सबसे पहले। अब अगर इसकी क्लेडिंग की बात करें, सेकंड पार्ट होता है वो होता है क्लेडिंग। क्लेडिंग क्या होता है कि ये जो है परावैद्युतीय पदार्थ का एक बेलनाकार परत होती है, यानी कि डाई इलेक्ट्रिक जो मटेरियल होते हैं, परावैद्युतांक पदार्थ होते हैं, उनकी, उनकी परत होती है एक प्रकार की, जो कि बेलनाकार होती है, सिलेंडर के फॉर्मेट में होती है। और जो है क्लैडिंग की त्रिज्या को हम स्मॉल बी से डिनोट करते हैं और कोर की त्रिज्या को अगर स्मॉल ए से डिनोट करें तो इसके लिए जो कंडीशन अप्लाई होती है वो ये होती है कि B is greater than A, यानी कि जो बी है, बी का यानी क्लैडिंग का जो व्यास होता है, डायामीटर होता है, वो कोर के व्यास डायामीटर से जो है ज़्यादा होता है। ऐसा क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि जो क्लैडिंग है, फाइबर ऑप्टिक्स केबल की क्लैडिंग है, उसका जो व्यास है वो कोर के व्यास से कैसा होता है, ज़्यादा होता है, कम होता है, बराबर होता है या अपरिवर्तित, या कुछ भी जो भी ऑप्शन दे देगा उसके अनुसार। तो आपको ध्यान रखना है कि क्लैडिंग जो है उसका जो आकार होगा वो बेलनाकार होगा और उसकी जो त्रिज्या होगी, त्रिज्या कह सकते हैं या व्यास कह सकते हैं, तो वो आपका कोर से ज़्यादा होगा, ठीक है। अब अगर तीसरे इसके कंपोनेंट की बात करें तो वो क्या होता है आपका बफर कोटिंग। बफर कोटिंग को एक्सटर्नल कोटिंग भी कहा जाता है और ये जो है बफर कोटिंग क्लैडिंग के मटेरियल, जो क्लैडिंग में मटेरियल रहता है या कह सकते हैं कि क्लैडिंग में जो परावैद्युतांक पदार्थ होता है उसकी जो है सुरक्षा करता है वायुमंडल, यानी कि जो एटमॉस्फेयर में जो भी परिवर्तन हो रहे हैं, चाहे वो ताप हो, दाब हो, आर्द्रता हो या किसी भी प्रकार का परिवर्तन हो रहा है, सूर्य से जो किरणें आ रही हैं उसमें बहुत सारी रेज होती हैं, इंफ्रारेड होती है, और इन सभी से जो सुरक्षा करती है वो होता है आपका बफर कोटिंग। उसको बफर कोटिंग कहते हैं और बफर कोटिंग इसीलिए यूज़ किया जाता है। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है कि बफर कोटिंग का यूज़ क्यों करते हैं। तो जो वायुमंडल की क्रियाएं हैं उनसे कोर की जो केबल है उसके सिग्नल जो ट्रांसमिट हो रहा है उसकी स्ट्रेंथ पे कोई इफेक्ट ना पड़े, इसके लिए वहाँ पे बफर कोटिंग का यूज़ किया जाता है। यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि जो माध्यम का अपवर्तनांक, अपवर्तनांक होता है वो निर्वात में प्रकाश का वेग अपॉन माध्यम में प्रकाश का वेग। अपवर्तनांक का मतलब होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ठीक है। इंग्लिश वालों के लिए काफ़ी प्रॉब्लम होती है तो मैंने यहाँ पे फिर से बता दे रहा हूँ कि अपवर्तनांक मतलब रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, ये यहाँ पे लिख भी दिया है, ठीक है। तो वो होता है आपका निर्वात में प्रकाश का वेग, यानी कि वैक्यूम में आपकी जो लाइट का वेलोसिटी है और माध्यम में प्रकाश का वेग, यानी कि जो भी माध्यम यूज़ हो रहा है, हो सकता है वहाँ पे फाइबर हो या कोई और पदार्थ है, सबके लिए अलग-अलग होता है। तो माध्यम में प्रकाश का वेग, जैसे कि अगर माध्यम है, मान सकते हैं कांच है, तो कांच में प्रकाश का वेग अलग ही होता है, तो उसका वेग, ठीक है। तो ये होता है अपवर्तनांक, अपवर्तनांक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। यहाँ पे ये एक ब्लॉक डायग्राम आपको दिखा रहे हैं। इस ब्लॉक डायग्राम में ये वाला पार्ट जो आप देख रहे हो, जो अंदर वाला पार्ट है, ये छोटा सा पार्ट दिख रहा है, ये क्या होता है, कोर कहते हैं इसको। क्लैडिंग जो आप ये देख रहे हैं, ये ऊपर से बड़ा वाला पार्ट दिख रहा है, इतना वाला, इसको बोलते हैं हम क्लैडिंग। और ये होती है बफर कोटिंग, बफर कोटिंग या बोल सकते हैं एक्सटर्नल कोटिंग, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको इस डायग्राम की मदद से क्लियर हो गई होगी। अब अगर बात करें कि ऑप्टिकल केबल जो है उसमें जो ऑप्टिक्स फाइबर है या केबल है, उसके लिए जो सिग्नल को ट्रांसमिट करना है तो उसके लिए क्या-क्या कंडीशन होनी चाहिए। तो ये जो है स्नेल के नियम का पालन करना चाहिए ऑप्टिकल फाइबर केबल्स को, ठीक है। यहाँ पे एक और इम्पोर्टेंट चीज, चीज़ होती है, वो होती है क्रिटिकल एंगल। क्रिटिकल एंगल क्या होता है वो अभी बता देते हैं आपको। टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होना चाहिए उसके अंदर, ठीक है। एक्सेप्टेंस एंगल होना चाहिए, एक्सेप्टेंस एंगल क्या होता है वो भी आपको बताएंगे अभी टर्म्स। और न्यूमेरिकल अपर्चर, न्यूमेरिकल अपर्चर क्या होता है इसके बारे में भी अभी आपको बताने वाले हैं। स्नेल का नियम क्या होता है कि स्नेल के नियम के अनुसार ये कहा गया है कि स्नेल के नियम के अनुसार कहा गया है कि अगर आपतन कोण, जैसे कि इसको साइन के फॉर्मेट में लेते हैं, साइन आई बटे परावर्तन कोण, जिसको साइन आर के डिनोट करते हैं। ये जो इसका जो रेशियो होता है वो बराबर होता है उसके अपवर्तनांक के बराबर, यानी कि जहाँ पे हम अपवर्तन जो आपतित कर रहे हैं, किरण को आपतित कर रहे हैं, वहाँ का जो मीडियम है या वहाँ पे जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो एन ए और जो दूसरा वाला रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो एन बी। तो ये होता है स्नेल का नियम। एक बार फिर से यहाँ पे आप देख लीजिएगा, साइन आई बटे साइन आर बराबर एन ए बटे एन बी। इसको ट्रांसफ़र करके भी हम दूसरे तरीके से भी लिख सकते हैं। तो ये होता है आपका स्नेल का नियम। अब बात करते हैं क्रांतिक कोण की। क्रिटिकल एंगल क्या होता है? क्रिटिकल एंगल क्या होता है कि जब हम ऑप्टिक फाइबर में केबल में जो है प्रकाश को संचरित कर रहे होते हैं तो उसमें क्या होता है कि अगर मान लीजिएगा, वैसे एग्जांपल से समझिएगा कि अगर हम एक दर्पण है या एक मिरर है, उसमें कोई प्रकाश किरण को उसमें दे रहे हैं या आपतित कर रहे हैं इस तरीके से, तो वो क्या है, रिफ्लेक्ट होके वापस आ जाएगी। रिफ्लेक्ट होके वापस आ जाएगी। यहाँ पे जो इसका एंगल बनेगा वो एंगल, क्रिटिकल एंगल क्या होता है कि एक आखिरी लिमिट होती है, मैक्सिमम लिमिट होती है कि इतने तक ही ये जो है वापस हो सकती है ये किरण। अगर इतने से थोड़ा सा ज़्यादा हुआ तो ये किरण जो है बाहर निकल जाएगी या इसका अपवर्तन भी हो सकता है। ठीक है, तो क्रिटिकल एंगल कह सकते हैं कि वह मैक्सिमम एंगल होता है जो प्रकाश किरण को अपवर्तित नहीं करती बल्कि परावर्तित कर देती है। जैसे मान लीजिएगा किसी भी माध्यम के लिए 55 डिग्री है तो 55 से अगर पॉइंट में भी बढ़ता है तो फिर वो वहाँ से जो है अपवर्तन हो जाएगा, उसका परावर्तन नहीं होगा। तो ये कहलाता है इसका क्रिटिकल एंगल। पूर्ण आंतरिक परावर्तन क्या होता है? पूर्ण आंतरिक परावर्तन यही होता है आपका कि एक प्रकाश किरण को जब हम वहाँ से देते हैं, किसी माध्यम से करते हैं, तो अगर ये क्रिटिकल एंगल से कम रहता है या क्रिटिकल एंगल के बराबर ही रहता है तो वो फिर से वापस होकर रिटर्न आ जाती है। अब बात करते हैं हम एक्सेप्टेंस एंगल। एक्सेप्टेंस एंगल क्या होता है इसके बारे में बात कर लेते हैं हम। एक्सेप्टेंस एंगल देखने से पहले यहाँ पे दो डायग्राम आपको देख सकते हैं, इन डायग्राम की मदद से समझ सकते हैं। ये होता है क्रिटिकल एंगल, यानी जो एंगल बन रहा है जिसको हम फाई सी से डिनोट करते हैं। अगर ये थोड़ा सा भी ज़्यादा हो जाता है तो फिर ये किरण जो है अपवर्तित हो जाएगी, परावर्तित नहीं होगी। इसको बोलेंगे हम क्रिटिकल एंगल। पूर्ण आंतरिक परावर्तन की अगर हम बात करें तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है, जो कि इस तरीके से दिखाया जा सकता है कि पहला जो माध्यम है, नीचे वाला माध्यम, उसका अपवर्तनांक एन वन यानी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन वन है, और ऊपर जो माध्यम है उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन टू है। ठीक है, ये इसका जो है एंगल बन रहा है कि इतने एंगल पे इस किरण को जो है हम वहाँ पे अप्लाई कर रहे हैं और फिर वो जो है इतने एंगल पे वो जो है बाहर निकल के आ रही है।
एक्सेप्टेंस एंगल क्या होता है कि जब fiber optics केबल में प्रकाश को या हम कह सकते हैं सिग्नल जो है वो लाइट के फॉर्म में संचरित होता है, उसको संचरित करना है तो उसके लिए कुछ ना कुछ एंगल से उस किरण को हमें आपतित करना होता है, यानी कि उस किरण को या उस सिग्नल को हमें अप्लाई करना होता है। अगर वो जो है एक एंगल से अप्लाई नहीं होता है, उससे थोड़ा सा क्रिटिकल एंगल से ज़्यादा होता है, तो वो किरण जो है वहाँ पे पूरी तरीके से जो अपवर्तन होता है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होता है, उसके माध्यम से वहाँ पे नहीं जाएगी। तो कह सकते हैं कि एक्सेप्टेंस एंगल जो है वह मैक्सिमम एंगल होता है जिसमें जो है प्रकाश किरण सही तरीके से उस केबल में जो है आ, कह सकते हैं कि अप्लाई होती है, ट्रांसमिट होती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपको डायग्राम में दिखाया गया है, इंसिडेंट रे है जो कि आपको यहाँ से अप्लाई करना है, ये लॉन्चिंग एंड होता है और ये जो किरण है कुछ इस प्रकार से यहाँ पे अप्लाई करते हैं तो कुछ एंगल से जाती है और फिर से जो है क्लैडिंग के माध्यम से टकरा के फिर से वापस यहाँ पे आ जाती है और इस छोर के क्लैडिंग से टकराती है और फिर इस तरफ चली जाती है। कुछ इसी तरीके से जो है वो यहाँ पे मूव करती रहती है और आगे बढ़ती रहती है। तो ये जो इसका एंगल होता है फाई, जो आप देख सकते हैं phi one sorry phi आई, ये कहलाएगा इसका क्या, एक्सेप्टेंस एंगल। अब जो है एक्सेप्टेंस एंगल की ज़रूरत होती है हमें ये चीज़ ज्ञात करने के लिए कि उसमें कोई कहीं पर भी हम ऑप्टिकल फाइबर में अपने रेस को अप्लाई कर रहे हैं या किरण को अप्लाई कर रहे हैं, तो ये जानने के लिए कि उसमें कितना मैक्सिमम कोण से अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, ये जो है आपका फॉर्मूला होता है एक्सेप्टेंस एंगल को फाइंड आउट करने के लिए, जिसको फाई मैक्स से डिनोट किया जाता है, और ये होता है आपका साइन इनवर्स और रूट ये लिखा है N one square minus N two square. ठीक है, एन वन स्क्वायर होता है कोर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और एन टू स्क्वायर होता है क्लैडिंग का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। ये इंपॉर्टेंट फार्मूला है, इसको आप अच्छे से ध्यान रख लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, नोट डाउन कर लीजिएगा और इसी से क्या है न्यूमेरिकल क्वेश्चन बन सकते हैं और क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अब बात करते हैं न्यूमेरिकल अपर्चर की। न्यूमेरिकल अपर्चर क्या होता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं न्यूमेरिकल अपर्चर जो है एक्सेप्टेंस एंगल की जो साइन है या जया है उसी को कहा जाता है, यानी कि एन ए, न्यूमेरिकल अपर्चर को एन ए से डिनोट किया जाता है। एन ए बराबर होता है साइन थीटा मैक्स। ठीक है, जो फाई मैक्स यहाँ पे देख रहे हैं आप, इसी के आगे साइन लगा देते हैं तो जो हो जाता है आपका न्यूमेरिकल अपर्चर। न्यूमेरिकल अपर्चर यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये इसका फॉर्मूला लिखा हुआ है, इसको भी आप ध्यान रख सकते हैं। ये यहाँ पे इसका फॉर्मूला होता है। न्यूमेरिकल अपर्चर के लिए दो टाइप के फॉर्मूले अप्लाई देख सकते हो आप यहाँ पे, इन दोनों फॉर्मूले से फाइंड आउट कर सकते हैं। एक फॉर्मूला एन वन बराबर होता है root two N one minus N two upon N one, जहाँ पर अगर ये वाला फॉर्मूला भी अप्लाई कर सकते हैं और ये वाला फॉर्मूला भी अप्लाई कर सकते हैं, जो इसकी वैल्यू दी गई है उसके अकॉर्डिंग। एन वन बराबर होता है एन सॉरी एन ए बराबर होता है N one square minus N two square, ये होता है रूट में। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अपॉन बटे में लगा है एन जीरो। एन जीरो होता है वायु या निर्वात की रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो ये जो इसकी वैल्यू होती है वो वन होती है, ठीक है। तो इसलिए इसको डायरेक्ट इस तरीके से भी हम लिख सकते हैं कि N one square minus N two square, वो भी रूट के अंदर। तो ये चीज़ें भी आप इंपॉर्टेंट फार्मूला है, इसको आप ध्यान रखिएगा। अब अगर हम इसके बात करें, दो इंपॉर्टेंट चीज़ होती हैं, वो है कि कम दूरी की कम्युनिकेशन के लिए जो न्यूमेरिकल अपर्चर है उसकी वैल्यू होती है लगभग 0.4 से लेकर के 0.5 तक, ठीक है। और इसके लिए कोई यूनिट नहीं होती है। और अधिक दूरी के लिए जो न्यूमेरिकल अपर्चर होता है उसकी वैल्यू होती है 0.1 से लेकर के 0.3 तक। दोनों चीज़ें ध्यान रखिएगा, ऑब्जेक्टिव के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। अब बात करते हैं हम यहाँ पे अटेन्यूएशन की। अटेन्यूएशन क्या होता है कि जो ऑप्टिकल फाइबर केबल है उसमें जब हम सिग्नल को ट्रांसमिट कर रहे होते हैं तो वहाँ पे कुछ ना कुछ सिग्नल में जो है स्ट्रेंथ कम हो जाती है, पावर कम हो जाती है, जिसकी वजह से सिग्नल की इंफॉर्मेशन डैमेज हो जाती है, सिग्नल करप्ट हो जाता है। अटेन्यूएशन क्या होता है यही आपको यहाँ पे बताया। इसके लिए फॉर्मूला होता है जो कि ये है अल्फा बराबर टेन यहाँ पे लॉग पी आउट जो लिखा हुआ है बटे पी एन अपॉन एल, और ये मेजर किया जाता है डीबी बटे किलोमीटर में, डीबी बटे किलोमीटर में। ध्यान रखना है इसके लिए जो यूनिट होगी वो डीबी बटे किलोमीटर होगी। कई बार यूनिट भी पूछी जा सकती है कि अटेन्यूएशन की यूनिट क्या होती है, तो डीबी डेसिबल, ठीक है, डेसिबल बटे किलोमीटर। अब यहाँ पे पी आउट जो होता है वो सिग्नल इन जो इसके लास्ट पॉइंट से ऑप्टिकल फाइबर के जो लास्ट पॉइंट से सिग्नल मिल रहा है उसकी पावर होती है। पी एन होता है जो हम इसके आगे के जो आगे के पार्ट से या कह सकते हैं स्टार्टिंग पॉइंट से जो हम इसमें सिग्नल दे रहे हैं उसकी पावर हो सकती है, पावर होती, ठीक है। और एल क्या होती है, उस ऑप्टिकल फाइबर केबल्स की लंबाई, ठीक है। टेन तो यहाँ पे कांस्टेंट वैल्यू होती है और इसको जो है लॉग के फॉर्मेट में निकाला जाता है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, इससे रिलेटेड अभी आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चन बताएंगे, वो भी आप अच्छे से देख लीजिएगा, अभी नोट डाउन कर लीजिएगा इस, इस फॉर्मूले को और याद कर लीजिएगा। एक चीज़ और इम्पोर्टेंट होती है कि ग्रेडेड इंडेक्स फाइबर में जो है स्टेप इंडेक्स फाइबर की अपेक्षा कम अटेन्यूएशन होता है। ग्रेडेड इंडेक्स फाइबर में स्टेप इंडेक्स फाइबर की अपेक्षा जो अटेन्यूएशन होगा उसकी वैल्यू जो है कम होती है। इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रख लीजिएगा। अब अगर हम इसके डी मेरिट की बात करें या कह सकते हैं कि दोष क्या क्या होते हैं फाइबर ऑप्टिक्स केबल में कम्युनिकेशन के दौरान, तो वो तीन टाइप के होते हैं। एक होता है अटेन्यूएशन, वो आपको बता ही दिया है, सिग्नल की स्ट्रेंथ कम हो जाती है, ठीक है, तो ये अटेन्यूएशन होता है, लॉसेस हो जाते हैं सिग्नल में बहुत सारे, तो इसको अटेन्यूएशन के माध्यम से कहा जा सकता है। दूसरा होता है एब्जॉर्बन। एब्सॉर्प्शन क्या होता है कि जो सिग्नल होता है वो अंदर ही अंदर जब हम फाइबर ऑप्टिक्स केबल के अंदर जाते हैं तो वो वहाँ पे थोड़ी सी एनर्जी जो है जनरेट होती है, हीट जो है थोड़ा सा जनरेट होगा, क्योंकि लाइट के फॉर्म में होगा तो कहीं ना कहीं तो लाइट जनरेट होगी ही होगी, तो कुछ सिग्नल उस हीट की वजह से कुछ सिग्नल वहाँ पे एब्जॉर्ब ही हो जाते हैं, ठीक है। ये कैसे होता है? ये होता है जो किरचॉफ है उनके द्वारा एक नियम दिया गया था। कौन सा नियम दिया गया था कि तरंगों को जो कह सकते हैं कि प्रकाश के एब्जॉर्प्शन का एक नियम दिया था। आपको ध्यान होगा, नहीं होगा तो फिर से बता देते हैं कि अगर कोई सिग्नल जनरेट होता है प्रकाश का और वो किसी पर्टिकुलर टेम्परेचर पे जनरेट हो रहा है, ठीक है, पर्टिकुलर टेम्परेचर जीरो नहीं, मान लीजिएगा 50 डिग्री सेंटीग्रेड पर वो जनरेट हो रहा है सिग्नल, ठीक है, और अगर 50 डिग्री सेंटीग्रेड पर अगर ऑप्टिकल फाइबर के अंदर चलता है तो वो क्या है, अगर वहाँ पे टेम्परेचर 50 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा तो वो सिग्नल की जो है कुछ ना कुछ वैल्यू एब्जॉर्ब हो जाएगी। इसको कहते हैं किरचॉफ का जो प्रकाश से संबंधित नियम दिया था वो। तीसरा इसका डीमेरिट होता है वो होता है स्क्रैटिंग। स्क्रैटिंग प्रकाश का प्रकीर्णन कहते हैं। वो चीज़ तो आपकी पता ही होगी कि प्रकाश का जो है प्रकीर्णन होता है। इसके बारे में ज़्यादा डिटेल में बात नहीं करेंगे, सिर्फ आप ध्यान रखिएगा डीमेरिट कौन कौन से होते हैं, अटेन्यूएशन, एब्सॉर्प्शन और स्क्रैटिंग, ठीक है, ये तीन प्रकार के जो है होते हैं। अब यहाँ पे हमको दिखा लेते हैं कि ग्रेडेड इंडेक्स फाइबर क्या होता है, स्टेप इंडेक्स फाइबर क्या होता है। इसका अटेन्यूएशन जो है वो ग्रेडेड इंडेक्स का अटेन्यूएशन स्टेप इंडेक्स से कम होता है। यहाँ पे आप ये डायग्राम देख सकते हैं, इस डायग्राम में दिखाया गया है आपको कि ये जो है क्लैडिंग है, ठीक है, गोल है तो क्लैडिंग दोनों तरफ होगी क्योंकि वो गोल रहता है, ठीक है, बीच के बीच रहता है। और ये जो है इसकी अंदर से ये वाला पार्ट जो है इतना वाला, ये वाला पार्ट, ये होता है कोर। तो स्टेप इंडेक्स में क्या होता है कि एक ही सिग्नल जो कह सकते हैं एक ही फॉर्मेट में सिग्नल जाता है, इससे ज़्यादा सिग्नल को हम ट्रांसमिट इसके अंदर नहीं कर सकते हैं, ठीक है। सिंगल वेव जा सकती है लाइट, सिंगल वेव यहाँ पे लाइट को जा सकती है। मल्टी इंडेक्स में क्या होता है कि बहुत सारे सिग्नल्स को हम वहाँ पे ट्रांसमिट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे डायग्राम में दिखाया गया कि तीन सिग्नल को ट्रांसमिट कर रहा है, डायग्राम में दिखाया बहुत सारे सिग्नल्स को हम जो है ट्रांसमिट कर सकते हैं। ये क्यों होता है, एक से ज़्यादा सिग्नल मल्टी ग्रेडेड जो मल्टी मोड ग्रेडेड इंडेक्स है उसमें क्यों होता है, क्योंकि इसका जो एंगल होता है हर सिग्नल के लिए एंगल अलग-अलग बना दिया जाता है, तो इसका जो परावर्तन होता है उस एंगल की अपेक्षा होता है। तो इसका जो देख सकते हैं ये इसका जो पाथ है या उसका जो दूरी है, तय करने वाली दूरी है, उसके लिए अलग-अलग एंगल पे होता है, तो ये सिग्नल जो है मिक्स नहीं होते हैं, इसीलिए ये जो है multi mode graded index fibre होता है। इसका अटेन्यूएशन भी जो है कम होता है सिंगल ग्रेडेड इंडेक्स की अपेक्षा। अब देख लेते हैं स्पाइलिंग, यहाँ पे देख सकते हैं आप, सॉरी स्प्लाइसिंग। स्प्लाइसिंग क्या होता है कि fiber optics केबल को जोड़ना, एक केबल है, एक केबल को दूसरी केबल से जोड़ना कहलाता है स्प्लाइसिंग। स्प्लाइसिंग के लिए तीन मेथड का यूज होता है, एक होती है फ्यूजन स्प्लाइसिंग, एक होती है बी ग्रुप स्प्लाइसिंग और एक होती है इलास्टिक ट्यूब, ट्यूब स्प्लाइसिंग। अब इनको हम डायग्राम से दिखाते हैं, इनके बारे में डिटेल से बताते हैं कि ये कैसे होता है।
ये आप यहाँ पे डायग्राम में देख रहे हैं, ये होती है फ्यूजन स्प्लाइसिंग। फ्यूजन स्प्लाइसिंग में क्या होता है कि दो केबल यहाँ पे देख सकते हैं, ये दो केबल हैं, इनको आपस में जोड़ना है। तो पहले इनको क्या कर लेते हैं, एक बहुत ही पर्टिकुलर जगह पे फिक्स कर लेते हैं ताकि इनका जो अंदर का फाइबर्स है वो मिसमैच ना हो जाए। और इसमें क्या करते हैं कि इले-, इलेक्ट्रिक आर्क या फिर लेज़र फ्यूजन के माध्यम से इनमें जो है हीट को दिया जाता है और फिर इनको जो है जोड़ दिया जाता है। तो ये होता है कौन सा, फ्यूजन स्प्लाइसिंग, ठीक है, फ्यूजन स्प्लाइसिंग होता है। और इसमें जो है माइक्रोवेव के माध्यम से जो है हम देख लेते हैं इसके अंदर सूक्ष्मदर्शी के द्वारा, सॉरी, अ, यहाँ पे देख लेते हैं इसके अंदर कि इसके जो फाइबर हैं अच्छे से मैच हो गए हैं या नहीं हुए हैं, तो ये यहाँ पे देख लेते हैं, ठीक है। इसके लिए कुछ जो है सावधानियाँ भी रखनी होती हैं, जैसे कि फाइबर की हैंडलिंग के दौरान जो है वो सतह जो है ख़राब हो सकती है, जो सरफेस है वो ख़राब हो सकती है, तो उसको अच्छे से केयरफुली करना चाहिए। इसका दूसरा प्रभाव जो होता है कि जो ताप है, टेम्परेचर है, अगर ज़्यादा हो जाएगा तो जो उसके अंदर फाइबर हैं या जो उसके अंदर रेशे हैं वो जल जाएंगे या अलग तरीके से वो पिघल जाएंगे, टेढ़े मेढ़े हो जाएंगे, तो जो सिग्नल को है अटेन्यूएट करने लगेंगे ये सब। तो ये चीज़ भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है, इसको भी अच्छे से करना होता है। और तीसरी चीज़ वो होती है कि जब जोड़ते हैं तो कुछ जो ऊपर की कोडिंग है वो पिघलती है, जिसकी वजह से कुछ एक्स्ट्रा मटेरियल हो जाता है, या कुछ ज़्यादा ही ताप हो गया तो अंदर के जो फाइबर्स हैं वो भी जल जाएंगे और वो एक दूसरे से मिसमैच टेढ़े मेढ़े तरीके से जुड़ जाएंगे। तो ये जो है उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं होती है, पर फिर भी जो है फ्यूजन स्पेस, जो स्प्लाइसिंग करनी होती है बहुत ऐसी जगह पे जहाँ पे स्ट्रॉन्ग जो है जोड़ चाहिए होता है। अब बात करते हैं हम फ्यूजन स्प्लाइसिंग के बाद आता है हमारा B group splicing. B group splicing को क्या करते हैं कि एक जो इस प्रकार का एक मटेरियल होता है, ठीक है, उसमें क्या करते हैं, ये बी शेप आप देख रहे हैं ना, इसी वजह से इसको बी ग्रुप स्प्लाइसिंग कहा जाता है। इसके अंदर जो है फिक्स कर दिया जाता है, ठीक है, यहाँ पे इसको जलाया नहीं जाता, बस इसको जो है फिक्स कर दिया जाता है और क्लैंप के माध्यम से इसको जो है फिक्स कर देते हैं। तो ये कहलाती है हमारी बी ग्रुप स्प्लाइसिंग, ठीक है। इसको बहुत अच्छे से मैच करना होता है और कई बार इसका जो लॉस होता है, जो कह सकते हैं डिमेरिट होता है, इसका मेन डिमेरिट यही होता है कि अगर ये थोड़ा बहुत भी हिल डुल गया तो जो है फिर ये ख़राब हो सकता है, क्योंकि ये परफेक्ट, परमानेंटली फिक्स नहीं होता है। तो ये यहाँ पे आप देख सकते हैं। अब इसके बाद आता है हमारा elastic tube splicing. Elastic tube splicing में जो आप ये देख सकते हैं, ये एक टाइप की fiber optics केबल है, यहाँ पे दूसरी fiber optics केबल है। तो इनको इलास्टिक के माध्यम से कुछ इस प्रकार से इनकी स्प्लाइसिंग कर दी जाती है, जो कि इसका सबसे बड़ा मेन फ़ायदा ये है कि अगर इनका जो डायामीटर है, पहली वाली का डायामीटर फाइबर केबल का डायामीटर अलग है और दूसरे का डायामीटर अलग अलग है या आकार में छोटे बड़े हैं, तो इनको भी इस स्प्लाइसिंग के माध्यम से जोड़ सकते हैं। तो उसको जो है कुछ इस प्रकार से जो है इलास्टिक मटेरियल के माध्यम से एक दूसरे में फिक्स कर दिया जाता है। तो ये होती है इसकी कौन सी स्प्लाइसिंग, इलास्टिक ट्यूब स्प्लाइसिंग।
अब यहाँ पे दो चीज़ें और इम्पॉर्टेंट होती हैं, उन चीज़ों को आप देख लीजिएगा कि fiber optics जो केबल है उसके आउटपुट पर जो सिग्नल है उसको कैसे डिटेक्ट किया जाता है। Fiber optics कम्युनिकेशन में जो सिग्नल्स है उसको डिटेक्ट करना है, जैसे अब सिग्नल हमारा ट्रांसमिट हो गया, ठीक है, ट्रांसमिट हो गया, कैसे ट्रांसमिट हुआ, लाइट के फॉर्म में ट्रांसमिट हुआ। अब जहाँ पे हमें आउटपुट मिल रहा है उसका जो भी आउटपुट टर्मिनल है वहाँ पे भी लाइट के फॉर्म में मिलेगा, तो उसको आप डिटेक्ट कैसे करेंगे, तो उसको डिटेक्ट करने के लिए दो टाइप की डिवाइस का यूज़ किया जाता है। कौन-कौन सी, वो मैं यहाँ पे लिखना भूल गया तो ऐसे ही बता देता हूँ। एक होती है आपकी पिन फोटो डायोड, पिन कौन सा, पिन फोटो डायोड, ठीक है, ये एक ही है, दोनों एक ही है, मतलब दोनों का नाम पिन फोटो डायोड है, यानी कि दो शब्द जो हैं वो एक ही है, ठीक है, पिन फोटो डायोड। और एक होता है आपका एवलांस डाय फोटो डायोड, कौन सा, एवलांस, एवलांस फोटो डायोड। ये दो टाइप के फोटो डायोड का यूज़ किया जाता है उसके इंटरनल सॉरी एक्सटर्नल पार्ट पर जो है सिग्नल को सेंस करने के लिए। कौन कौन से, पिन फोटो डायोड होता है एक, और एक होता है इसका एवलांस फोटो डायोड। अब देख लेते हैं हम इसके न्यूमेरिकल क्वेश्चन। चार प्रकार के आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चन बता देते हैं, ऐसे ही न्यूमेरिकल क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे। इन क्वेश्चन को बहुत अच्छे से देख लीजिएगा। पहला क्वेश्चन है कि एक सिलिका ऑप्टिकल फाइबर के कोर का अपवर्तनांक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स 1.5 है और क्लैडिंग का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स जो है वो है 1.45। न्यूमेरिकल अपर्चर और एक्सेप्टेंस एंगल का यहाँ पे आपको वैल्यू बताना है। तो एन वन हो गया आपका 1.5 और एन टू की वैल्यू हो गई 1.45, ठीक है। न्यूमेरिकल अपर्चर के लिए हमने आपको पहले ही फॉर्मूला बताया था कि एन वन बराबर एन ए बराबर होता है N one square minus N two square. तो यहाँ पे वैल्यू को पुट किया, वैल्यू पुट करके कैलकुलेट किया तो न्यूमेरिकल अपर्चर की जो है वैल्यू आ गई N one zero point thirty eight. ऐसा क्वेश्चन आपका एग्जाम में पूछा जा सकता है। अब अगर इसके एक्सेप्टेंस एंगल की बात करें तो एक्सेप्टेंस एंगल को हमने कहा था कि एक्सेप्टेंस एंगल जो होता है वो होता है Q max is equal to sine inverse numerical aperture, ठीक है। न्यूमेरिकल अपर्चर ये, ये होता है आपका। दूसरा फॉर्मूला भी बताया था आपको, लेकिन उसके लिए वैल्यू को आपको पुट करना होगा। अगर यहाँ पे साइन की जो है वैल्यू नहीं है तो हम कर सकते हैं वहाँ पे, लेकिन यहाँ पे हमारे पास पहले से न्यूमेरिकल अपर्चर की वैल्यू है, इस फॉर्मूला से हमने इसको कैलकुलेट कर लिया तो वो हम सीधा इसका मान रखेंगे। तो अब आपका, आप कहोगे कि क्यू मैक्स बराबर बाईस दशमलव अट्ठावन यानी कि twenty two point fifty eight जो डिग्री आया है, ऐसा तो हमें कैलकुलेट करते नहीं बनेगा। तो क्वेश्चन में केवल आपका जो एग्जाम है उसमें आपके पास ऑप्शन होगा इनवर्स में ही होगा, क्योंकि किसी को इतना ज़्यादा ध्यान नहीं रहता है, इतना ज़्यादा याद नहीं कर सकता कोई। Thirty forty sixty sorry thirty forty five sixty ये वाली वैल्यू तो याद कर सकते हैं, लेकिन ये इतनी परफेक्ट वैल्यू याद नहीं की जा, की जा सकती। तो ये वाला ही आएगा कि साइन इनवर्स, ऐसे आप इसको निकाल सकते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं कि ऑप्टिकल फाइबर मटेरियल के लिए कोर और क्लैडिंग के जो अपवर्तनांक है उसकी गणना करना है।
जब न्यूमेरिकल अपर्चर और नॉर्मलाइज इंडेक्स रेफरेंस की वैल्यू दी गई हो हमें, ठीक है। न्यूमेरिकल अपर्चर की वैल्यू दी गई है जीरो पॉइंट टू टू और यहाँ पे जो इसका नॉर्मलाइज्ड इंडेक्स डिफरेंस है उसकी वैल्यू दी गई है ज़ीरो पॉइंट वन टू। तो न्यूमेरिकल अपर्चर को हम कैसे ज्ञात करेंगे, numerical aperture is equal to इसका जो फॉर्मूला होता है ये होता है, न्यूमेरिकल अपर्चर की वैल्यू यहाँ पे दी हुई है हमें, तो इस तरीके से हम इसको इस तरीके से लिख लेंगे। और जो डेल्टा होता है आपका उसके लिए फॉर्मूला होता है कि N one minus N two upon N one. Delta यानी कि इसको कह सकते हैं हम नॉर्मलाइज्ड इंडेक्स डिफरेंस। इसके लिए फॉर्मूला होगा N one minus N two upon N one. N one core का अपवर्तनांक, एन टू क्लैडिंग का अपवर्तनांक और एन वन कोर का अपवर्तनांक। तो इसकी वैल्यू को हम जैसे रखेंगे, इसको पुट करेंगे और फाइंड आउट करेंगे तो फाइनली हमारी इस तरीके से वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। फिर हमें इसका ज्ञात क्या करना है, वो क्या कह रहा है क्वेश्चन में कि कोर और क्लैडिंग के अपवर्तनांक यानी एन वन और एन टू की वैल्यू को ज्ञात करना है। तो एन वन की वैल्यू हमने ज्ञात कर ली कुछ इस प्रकार से, ठीक है। ये वाला फॉर्मूला रखा, जब डेल्टा वाला फॉर्मूला रखा उसको अप्लाई किया तो इस प्रकार से आप यहाँ पे देख सकते हैं ये एन वन एन टू की वैल्यू है और ये एन वन की वैल्यू। आपको दोनों फॉर्मूले ध्यान रखने हैं अच्छे से और ये डेल्टा वाला फॉर्मूला भी ध्यान रखना है। इसको क्या बोलते हैं हम, नॉर्मलाइज्ड इंडेक्स डिफरेंस। हंड्रेड परसेंट आपका एक ना एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन किसी ना किसी एग्जाम में आपको जरूर देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका ये वाला भी। अब आता है एक और क्वेश्चन, इसको देख लेते हैं कि एक सेल का ऑप्टिकल फाइबर के कोर और क्लैडिंग के जो अपवर्तनांक हैं उनकी वैल्यू दी गई है, तो हमें ज्ञात क्या करना है, कोर क्लैडिंग पर क्रांतिक कोण, क्रांतिक कोण यानी कि क्रिटिकल एंगल को ज्ञात करना है और फाइबर के लिए न्यूमेरिकल अपर्चर ज्ञात करना है और एक्सेप्टेंस एंगल ज्ञात करना है। कोर और क्लैडिंग के लिए जो क्रांतिक कोण यानी कि इसका जो एक्सेप्टेंस सॉरी इसके लिए जो क्रिटिकल एंगल होगा वो होता है फाइव सी वैल्यू होती है आपकी साइन इनवर्स एन टू बटे एन वन। ये फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रख लीजिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आपका पूछा जा सकता है। वैल्यू को पुट करेंगे तो इसकी वैल्यू आ जाएगी phi C is equal to seventy eight point fifty two. तो ये नहीं आएगा आपका, सीधा ये वाला ऑप्शन में आपको मिलेगा। तो इस प्रकार से आप इसको निकाल सकते हैं। छोटे छोटे फॉर्मूले हैं, छोटे छोटे कैलकुलेशन है, लेकिन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर जिसने नहीं सीखा तो उससे संभवतः नहीं बनेगा, ठीक है। तो आप सीख लीजिएगा, आप उनसे आगे निकलिएगा। न्यूमेरिकल अपर्चर की वैल्यू भी आपको ज्ञात करनी है, तो वही फॉर्मूला दिया हुआ है, उसकी वैल्यू दी गई है और बस टाइमली ऐसा आप पुट करेंगे वैल्यू और निकाल लेंगे। एक्सेप्टेंस एंगल भी इसी तरीके से न्यूमेरिकल अपर्चर का साइन इनवर्स कर देंगे तो निकल आएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें भी आपको बन जाएंगी। अब एक और एक टाइप का क्वेश्चन देख लेते हैं और इतने ही टाइप के क्वेश्चन इस टॉपिक से बनते हैं, ठीक है। सारे न्यूमेरिकल क्वेश्चन बता दिए आपको। तो ये क्वेश्चन है कि एक 10 किलोमीटर लंबे ऑप्टिकल फाइबर में इनपुट पावर जो है वो है दस सॉरी हंड्रेड माइक्रोवाट और आउटपुट पावर जो है वो है पचास माइक्रोवाट। तो इसकी जो है डीबी किलोमीटर में जो यूनिट है वो ज्ञात करना है। अब यहाँ पे ये नहीं कहा गया है कि अटेन्यूएशन को ज्ञात करना है। अगर आपने ध्यान दिया होगा तो मैंने बताया था कि अटेन्यूएशन की जो यूनिट होती है वो होती है डीबी अपॉन किलोमीटर। तो ऐसा इसने थोड़ा सा यहाँ पे घुमा दिया है आपका, लेकिन क्वेश्चन में पूछा गया है अटेन्यूएशन, टोटली अटेन्यूएशन पूछा गया है, तो ऐसा भी पूछा जा सकता है अटेन्यूएशन ना लिख के वहाँ पे डीबी बटे के एम लिख दिया जाए, तो आपको वहाँ पे ये चीज़ भी ध्यान रखनी है। तो यहाँ पे पी आई की वैल्यू दी गई है, वो कैसे में दी गई है, माइक्रो what में दी गई है। हमें इसको वॉट में चेंज कर लेना है। वॉट में चेंज करेंगे तो टेन टू द पावर जो है माइनस सिक्स हो जाएगी, क्योंकि ये माइक्रो में दी गई है, ठीक है। तो इसको वॉट में करेंगे, अगर मिली में होता तो इसको माइनस थ्री कर देते हम, लेकिन ये माइक्रो में है तो माइनस सिक्स कर दी, ठीक है। इसी प्रकार से पी आउट की वैल्यू लिख दी, वो भी माइक्रो में है तो उसको भी वॉट में चेंज कर दिया। और यहाँ पे लंबाई दी गई है वो है दस किलोमीटर, तो ये लिख दिया। फॉर्मूला आपको पता ही है, ऑप्टिकल फाइबर में जो हानि, हानि के तरीके से भी पूछ सकता है, अटेन्यूएशन भी पूछ सकता है, डीबी बटे किलोमीटर भी पूछ सकता है। तो यहाँ पे हानि आपको लिख दी। हानि के लिए जो फॉर्मूला होगा वो होगा alpha is equal to ten log ये पी आउट बटे पी इन, जो एल लिखा है वो बटे में है, ठीक है। तो यहाँ पे इनवर्स में लगा दिया है तो एल हो जाएगा। कंप्लीटली यहाँ पे वैल्यू को पुट करेंगे, कैलकुलेट करेंगे तो आपका यहाँ पे आंसर आ जाएगा, वो हो जाएगा alpha is equal to minus minus zero point three zero D B बटे के एम, ठीक है। डी बी बटे के एम काफ़ी इंपॉर्टेंट, इसको ध्यान रखना आप, ठीक है। कई बार क्या होगा कि ऑप्शन में यूनिट को चेंज करके रखता है, वैल्यू तो वही रख देता है, अलग अलग यूनिट को रख देता है, तो डी बी बटे के एम हो जाएगा। अब आप कहोगे कि लॉग टेन जो यहाँ पे लॉग जीरो पॉइंट फाइव है उसकी वैल्यू हमें नहीं पता है या हमें याद नहीं है, किसी को भी याद नहीं होगी क्योंकि पूरी लॉग टेबल याद करना इम्पॉसिबल है, ठीक है। तो वहाँ पे क्या होगा कि क्वेश्चन में वहाँ पे ऑब्जेक्टिव में जो है वहाँ पे आपको ऑप्शन दिया होगा कि log zero point five is equal to होता है ये वाली वैल्यू माइनस ज़ीरो दशमलव तीन जीरो, या सीधा सीधा इतना ही आंसर वहाँ पे रखा हुआ होगा। तो आप ये ऐसे इसको ध्यान रख सकते हैं। तो अब इसके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देख लेते हैं। ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अभी आपको न्यूमेरिकल क्वेश्चन बता दिए। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पहला क्वेश्चन है कि तंतुओं के यानी कि फाइबर्स के अग्रभाग को निम्न तकनीक की सहायता से तैयार किया जाता है। फाइबर ऑप्टिक्स केबल में जो फाइबर होते हैं उनको कौन सी टेक्नोलॉजी या कौन सी मेथड के माध्यम से कंप्लीट करते हैं, तो वो होती है नियंत्रक अंश तकनीक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्पाइलिंग तकनीक का उपयोग क्यों किया जाता है। स्पाइलिंग का क्यों यूज किया जाता है? प्रकाशीय तंतुओं को जोड़ने में। फाइबर ऑप्टिक्स केबल जो है उसको जोड़ने के लिए स्पाइस, स्प्लाइसिंग को यूज़ करते हैं। मैंने आपको स्प्लाइसिंग बता दी है, तीन प्रकार की होती है, वो भी बता दी है, डिटेल में बता दी है, ठीक है। एक होती है फ्यूजन स्प्लाइसिंग, एक होती है वी ग्रुप स्प्लाइसिंग और एक होती है आपकी इलास्टिक ट्यूब स्प्लाइसिंग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि न्यूमेरिकल अपर्चर का फॉर्मूला है, डायरेक्टली फॉर्मूला पूछ लिया गया यहाँ पे। तो न्यूमेरिकल अपर्चर के लिए जो फॉर्मूला होता है वो होता है N one square minus N two square, वो भी रूट में, और एन जीरो, एन जीरो जो होता है वायु या निर्वात का अपवर्तनांक होता है, इसकी वैल्यू एक होती है। तो यहाँ पे इसको घुमा के लिख दिया है, तो आपको ध्यान रखना है। तो अगर एक को हम एन जीरो बराबर एक होता है नहीं भी लिखें तो भी चलेगा, लेकिन यहाँ पे हमें क्वेश्चन में पूछा है तो आपको ये चीज़ भी ध्यान रखनी है। मैंने वहाँ पे भी बताया था, थ्योरी में भी बताया था, दोनों फॉर्मूले बताए थे, ठीक है। तो यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है आपको।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रकाशीय तंतु यानी कि fiber optics की सहायता से सिग्नल को किस रूप में हम जो है प्रेषित, ट्रांसफर या ट्रांसमिट कर सकते हैं। तो इसको ट्रांसमिट जो है प्रकाशीय तरंग के रूप में, लाइट के फॉर्म में हम चेंज करते हैं सिग्नल को और लाइट के फॉर्म में इसको प्रेषित कर सकते हैं, ट्रांसमिट करते हैं। अगला क्वेश्चन है कि प्रकाशीय तंतु में ऊर्जा का क्षय होता है। प्रकाशीय तंतु में जो है ऊर्जा का क्षय बहुत ही कम होता है, इसलिए ये जो है बहुत ज़्यादा अच्छी टेक्निक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रकाशीय तंतु में बिखराव हानि किस कारण उत्पन्न होती है। बिखराव जो हानि होती है वो होती है कोर और क्लैडिंग में घनत्वता बदलाव के कारण। बिखराव हानि को कह सकते हैं कि जो लाइट है वो बिखर जाती है वहाँ पे, तो उसका कारण पूछा गया है ये क्यों होता है। कोर और क्लैडिंग की जो डेंसिटी होती है उसका जो चेंजेस होने की वजह से इसमें जो है बदलाव आ, कह सकते हैं बिखराव हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यहाँ पे स्टिमुलेटेड ब्रिलुइन जो हानियाँ हैं वो क्यों होती हैं। स्टिमुलेटेड ब्रिलुइन हानियाँ जो हैं वो क्यों होती हैं, तो वो होती हैं ऊष्मा के कारण, हीट के कारण जो है हमने आपको बताया था कि प्रकीर्णन, सॉरी प्रकीर्णन नहीं होता है, प्रकीर्णन तो प्रकाश का अलग ही होता है, यहाँ पे एब्जॉर्प्शन हो जाता है, वही कारण यहाँ पे पूछा गया है कि ये हानि जो होती है वो क्यों होती है, हीट की वजह से होती है। कुछ ज़्यादा अगर उसी टेम्परेचर पे हीट जनरेट वहाँ पे प्रोड्यूस हो जाएगी किसी कारणवश तो वो सिग्नल जो है एब्जॉर्ब हो जाएंगे वहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डिस्पर्सन प्रकाशीय तंतुओं में उत्पन्न क्यों होता है। डिस्पर्सन जो है उत्पन्न होने का क्या कारण है, तो वो ये कारण है कि प्रकाशीय तंतु प्रकाश किरण जो है वो तंतु में फैल जाने के कारण होता है। ठीक है, डिस्पर्सन क्यों होता है उसका रीजन भी यहाँ पे बताया गया है, ए ऑप्शन इसका आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है कि प्रकाशीय तंतु के प्रकार हैं, कौन कौन से टाइप होते हैं प्रकाशीय तंतु के, तो ये है जो है आपका यहाँ पे, तो वो होता है आपका सिंगल मोड और मल्टी मोड। सिंगल मोड को भी दिखाया है आपको और मल्टी मोड को भी बताया है, उसके प्रोसेस को भी बताया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिंगल मोड तंतु में स्रोत के रूप में उपयोग किया जाता है, सोर्स के फॉर्मेट में क्या यूज, फॉर्म में क्या यूज करते हैं, तो लेजर डायोड का यूज किया जाता है, लेजर डायोड का यूज किया जाता है सोर्स के फॉर्म में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि प्रकाशीय तंतु के निर्माण में उपयोग किया जाता है, इसके निर्माण में यूज़ किया जाता है प्लास्टिक और कांच का। प्लास्टिक और कांच के जो है छोटे-छोटे फाइबर बनाते हैं और उसका, उसके अंदर जो है कोर को बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्थायी संयोजन के लिए किस तकनीक का उपयोग किया जाता है। स्थायी संयोजन के लिए जो है स्प्लाइसिंग का यूज़ किया जाता है, fiber optics में स्प्लाइसिंग का यूज़ किया जाता है स्थायी संयोजन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोणीय असंरेखण क्यों उत्पन्न होता है। कोणीय असंरेखण क्यों उत्पन्न होता है, तो दो, तो दोनों तंतुओं के मध्य जो है कोणीय अंतर आ जाने के कारण वहाँ पे कोणीय नॉन लीनियरिटी जो है वो हो जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नियंत्रक अंश तकनीक का उपयोग क्यों किया जाता है। इसका जो यूज़ किया जाता है तंतुओं को अग्र सिरों को चिकना करने के लिए नियंत्रक अंश टेक्निक का यूज़ किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्प्लाइसिंग कितने प्रकार की होती है? तो इस ऑप्शन के अनुसार अगर देखें तो फ्यूजन और यांत्रिक दो प्रकार की होगी, क्योंकि फ्यूजन में तो हम हीट के द्वारा उसको जला के कह सकते हैं टेम्परेचर बढ़ा के वहाँ उनको चिपकाते हैं या ज्वाइंट करते हैं उनका। फिर यांत्रिक क्यों होगा? क्योंकि जो आपकी वी वी ग्रुप स्प्लाइसिंग होगी और जो आपकी इलास्टिक ट्यूब स्प्लाइसिंग होगी वो दोनों यांत्रिक के अंतर्गत आएंगी, यानी कि मैकेनिकल कहलाएंगी। तो यहाँ पे ए ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि अवशोषण हानि मापन के लिए किस यंत्र का यूज़ किया जाता है? अवशोषण हानि मापन के लिए कैलोरीमीटर का यूज़ किया जाता है। जो एब्सॉर्प्शन होता है उसको मेज़र करने के लिए कैलोरीमीटर का यूज़ करते हैं उस फाइबर के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रायोगिक तौर पर न्यूमेरिकल अपर्चर का मान क्या होता है? प्रायोगिक तौर पर न्यूमेरिकल अपर्चर का जो वैल्यू होती है वो होती है ये वाला ए ऑप्शन में जो दिया गया है फॉर्मूला उसके अनुसार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रकाश एनकोडिंग किसे कहा जाता है? प्रकाश एनकोडिंग किसे कहा जाता है? तो वो होता है प्रकाश सिग्नल को डिजिटल प्रारूप में बदलना, ठीक है। जब आउटपुट जो इसका छोर होगा वहाँ पे जो है सिग्नल मिलेगा हमें, वो लाइट के फॉर्म में मिलेगा। अब उससे जो है हमें इंफॉर्मेशन को लेना है तो उसके लिए क्या करेंगे हम कि लाइट को डिजिटल फॉर्मेट में चेंज करेंगे, तो ये हो जाएगा आपका ए ऑप्शन। अगला क्वेश्चन है कि तंतु को नेत्र के संपर्क में आने से क्या हानियाँ होगी? यानी कि जो फाइबर है वो अगर हमारे आँख के संपर्क में आ जाती हैं तो उससे क्या लॉस होगा? यहाँ पे इसका जो है कि आँख का जो कॉर्निया है वो ख़राब हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे ए ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फ्यूजन स्प्लाइसिंग तकनीक में क्या सावधानियां रखनी चाहिए? फ्यूजन स्प्लाइसिंग टेक्निक में क्या होता है कि एक दोनों को जो हम जोड़ते हैं तो वो या तो लेज़र लाइट के माध्यम से या हीट के माध्यम से वहाँ पे ऊष्मा देते हैं, फिर उसकी वजह से वहाँ पे जब जन हीट हो जाती है तो वो जुड़ जाती हैं। तो यहाँ पे ध्यान क्या रखना है, सावधानी पूछी गई है। पहला ऑप्शन है कि ज्वलनशील पदार्थ होने की वजह से तंतुओं को जलने से बचाना, बिल्कुल, क्योंकि वहाँ पे जलेगा तो तंतु जो फाइबर है वो जल सकते हैं। नेक्स्ट है कि तंतुओं को चिपकाने से बचाना, वो तंतु भी चिपक सकते हैं, जो फाइबर है वो भी चिपक सकते हैं, तो उनको भी बचाना चाहिए। नेक्स्ट है कि तंतुओं को टूटने से रोकना, वहाँ पे जब हम इस चीज़ को करते हैं तो इस प्रकार से उस फाइबर को कैरी करना चाहिए कि जो अंदर उसके फाइबर हैं वो टूट ना सके, तो इसलिए यहाँ पे डी ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। आगे का क्वेश्चन है कि प्रकाशीय तंतु के पास खाने पीने की चीज़ों को क्यों नहीं रखना चाहिए? तो क्या होता है कि वहाँ पे जो है रेडिएशन आता है, रेडिएशन की वजह से जो खाने पाने की चीज़ें हैं वो डैमेज हो सकती हैं, उसमें जो है रेडिएशन की वजह से वो हमारे लिए हार्मफुल हो सकती हैं। तो यहाँ पे इसका सी ऑप्शन हो जाएगा। तो ये थे आपके काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आपको यहाँ पे बता दिए, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जितने भी टाइप के थे वो आपको बता दिए, न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी बता दिए, थ्योरी भी बता दी आपको। तो हंड्रेड परसेंट आपका ये जो है टॉपिक कंप्लीट हो गया। इसके बाद आपका कुछ भी जो है एग्जाम में नहीं जाने वाला है। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, जिसकी वजह से आगे की वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। क्योंकि फरवरी मंथ में जो है रेलवे की जो जेई है, जूनियर इंजीनियर की है पोस्ट है, उसके लिए टेक्निकल पार्ट की प्रिपरेशन हम इस चैनल के माध्यम से आपके लिए करवाने वाले हैं। और इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में एक नए नए टॉपिक के साथ, नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you for watching this video.